Jai Hind साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel free knowledge 1998 पर। दोस्तों आप सभी के लिए असम रेजिमेंट में डायरेक्ट Open rally bharti निकली हुई है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, असम रेजिमेंट में आप सभी के लिए Relationship bharti, डायरेक्ट Open rally bharti आई हुई है। दोस्तों इसकी पूरी जानकारी मैं आपको बाद में दूंगा। सबसे पहले एक सूचना दे दूं कि दोस्तों 2020 में दिसंबर माह में बहुत से फेक नोटिफिकेशन आ रहे हैं कि दिसंबर में रैली भर्ती होगी, टीए Army rally bharti के और जिले वाइज रैली भर्ती के बहुत से आपको नोटिफिकेशन और फेक वीडियो देखने को मिल रहे हैं कि भर्ती होगी। दोस्तों मैं आपको सही न्यूज़ बताता हूं कि दिसंबर माह में कोई भी टीए रैली भर्ती या जिले वाइज भर्ती नहीं होना है। ये आपको जनवरी के माह में या फिर 2021 में ही देखने को मिलेगी। तो ये जानकारी आप प्लीज़ याद रख लेना, आप दिसंबर माह में कोई भी टीए Army rally bharti और जिले वाइज भर्ती नहीं होना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो आगे चलते हैं। दोस्तों आपके लिए असम में Open rally bharti यानी डायरेक्ट रैली भर्ती आई हुई है, Relationship bharti जो कि है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं कहना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। दोस्तों हम हम अपने इस यूट्यूब चैनल पर आपको Army से रिलेटेड पूरी बात पूरी जानकारियाँ देंगे कि Army की बहालियाँ कब होना है, टी Army भर्ती कब आना है, Open rally bharti कब आना है, Relationship bharti कब आना है और दोस्तों गवर्नमेंट अपडेट की जितनी भी जॉब है उसकी पूरी जानकारियाँ हम अपने इस यूट्यूब चैनल पर देते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लेना। दोस्तों असम में आपके ओपन डायरेक्ट रैली भर्ती का आगाज़ हुआ है या बहाली निकली हुई है, जिसकी जानकारी मैं इस वीडियो पर दूंगा। आप वीडियो पर लास्ट तक बने रहिए। तो मैं आगे आगे बढ़ता हूँ, आपको पूरी जानकारी इस वीडियो पर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, Indian army Assam regimental relation bharti 2020-21। तो दोस्तों ये Relationship bharti है जो कि जनवरी के माह तक चलेगी। आपको पता है Relationship भर्तियाँ बहुत लेट तक चलती हैं। तो दोस्तों अब हम नीचे और बात करते हैं। अब हम बात करते हैं दोस्तों, इसको ए आर ओ शिलोंग की तरफ से ही जारी किया गया है। अब हम रैली वेन्यू की बात करें, इसमें आपको ग्राउंड कहाँ पे जाना है दोस्तों, आप इसमें ग्राउंड का भी दे दिया है कि ग्राउंड कहाँ पे होना है। Assam regimental central Shillong happy valley ground में यहाँ पर आपका ग्राउंड होगा। अब दोस्तों who can apply, तो कौन सी पोस्ट में कौन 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 से स्टेट या जिले वाइज आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले नंबर पर दोस्तों जोल्डर सोल्डर जनरल ड्यूटी, मतलब जीडी की पोस्ट के लिए कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों जीडी की पोस्ट में असम, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, नागालैंड, ये इन इन ये ये स्टेट दोस्तों इस Relationship bharti कैंडिडेट एलिजिबल हैं सिर्फ जीडी की भर्ती के लिए। और हम बात करें सेकंड नंबर पर ट्रेडमैन की भर्ती में कौन-कौन से आप, आप अप्लाई कर सकते हो, तो दो-, दोस्तों इसमें नीचे स्पष्ट दिया हुआ है all state of India relationship and other state sportsman candidate are eligible. तो दोस्तों इसमें स्पोर्ट्समैन भी भाग ले सकते हैं और अदर स्टेट मतलब अदर इंडिया के जो भी स्टेट हैं वो भी इसमें भाग ले सकते हैं। अब हम बात करें दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट आपको क्या डॉक्यूमेंट्स लगना है। सबसे पहले दोस्तों आपका ऑल डॉक्यूमेंट्स चेक होना है, जो कि आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स आपको ओरिजिनल मार्कशीट, रिलेशनशिप आपका जो बनता है डिप्लोमा वो, या फिर जो भी डॉक्यूमेंट्स है प्रमाण पत्र जो बनते हैं रिलेशनशिप के वो लेके जाना है। टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट डेट लेके जाना है, आधार कार्ड जो कि आपकी पहचान पत्र है वो लेके जाना है। और दोस्तों आपका फेस मास्क लेकर ज़रूर लेके जाना है और सैनिटाइज़र भी लेके जाना है। जैसा कि दोस्तों इसमें आपको थोड़ी जानकारी दे दूं कि सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप ये देख रहे हो ये नोटिफिकेशन पर 16 दिसंबर 2020 को सबसे पहले दोस्तों आपके डॉक्यूमेंट चेकिंग होगी और इसी दिन आपका फिजिकल ले लिया जाएगा, आपका ग्राउंड भी होगा इसी दिन, आपका फिजिकल भी होगा और ग्राउंड भी इसी दिन आपका हो जाएगा। अब सेकंड बात करते हैं दोस्तों 16 से 17 दिसंबर को क्या होगा। तो दोस्तों इस पर आपके फाइनल डॉक्यूमेंट चेकिंग होंगे, आपका ग्राउंड निकलने के बाद फाइनल आपके जो डॉक्यूमेंट्स होंगे वो चेक होंगे। अब 18 से 20 दिसंबर का आपका होगा दोस्तों मेडिकल एग्जामिनेशन। आपको पता है कि Relationship bharti हम Relationship bharti बहुत लेट तक चलती होती है क्योंकि इसमें बंदे तो कम आते हैं और सिलेक्शन भी आपका ज़्यादा होता है, बट इसका काम जो दोस्तों बहुत थोड़ा लेट चलता है। अब बात करते हैं 30 जनवरी को। 30 जनवरी को दोस्तों आपका आएगा एडमिट कार्ड, आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। और फिर आएगा दोस्तों 31 जनवरी को जो 2021 में आपका रिटन टेस्ट आपको बुलाया जाएगा रिटन टेस्ट के लिए। और हम नीचे आपको और जानकारी देते हैं दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया था कि आपको सोल्जर जनरल ड्यूटी और सोल्जर ट्रेडमैन के लिए यह भर्तियाँ होना है। अब दोस्तों इसमें क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। जनरल ड्यूटी में दोस्तों आपको टेंथ पास होना ज़रूरी है और फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तैंतीस परसेंट आपके हर सब्जेक्ट हर सब्जेक्ट में पास होना चाहिए। अब हम बात करते हैं दोस्तों सोल्जर ट्रेडमैन में। तो सोल्जर ट्रेडमैन में आपको सिंपल टेंथ और एट्थ पास होना है, जिसमें एट्थ में आपको हाउस कीपर, मेस कीपर की पोस्ट मिलेगी और आपके ऑल सब्जेक्ट में तैंतीस परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है। अब हम बात करते हैं दोस्तों Indian army एज लिमिट की बात करते हैं। तो सोल्जर जीडी में दोस्तों आपकी साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष तक एज होनी चाहिए और सोल्जर ट्रेडमैन में दोस्तों साढ़े सत्रह से साढ़े सत्रह से आपकी तीस ईयर तक एज होनी चाहिए। दोनों ट्रेड में अलग-अलग एज का प्रावधान रखा गया है। अब हम बात करते हैं दोस्तों आपका फिजिकल स्टैंडर्ड में क्या-क्या होगा। तो दोस्तों इसमें आपका आपकी हाइट क्या है, तो जनरल ड्यूटी में आपको एक सौ सत्तावन हाइट होनी चाहिए सेंटीमीटर और ट्रेडमैन में भी आपकी एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होना ज़रूरी है। अब हम वेट की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो आपका वेट पहले होना चाहिए अड़तालीस के जी होना चाहिए और दोनों ट्रेडों में अड़तालीस के जी वेट होना अनिवार्य है। और चेस्ट की बात कर ले तो सेवेंटी सेवन आपका नॉर्मल होना चाहिए और फाइव प्लस आपका चेस्ट इंक्रीज होना चाहिए फुल आने के बाद। अब हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं। सबसे पहले आपका होगा फिट फिजिकल फिटनेस टेस्ट, जिसमें आपको 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जो कि आपको कुछ टाइमिंग दी जाएगी। 5 पॉइंट या तो यदि आप 5.3 सेकंड में यदि आप पार करते हो तो आपको 60 मार्क्स दिया जाएगा और आपको ग्रुप वन में रखा जाएगा। और यदि आप 5.31 सेकंड में पार करते हो तो दोस्तों आपको 48 मार्क्स दिया जाएगा और आपको ग्रुप सेकंड में रखा जाएगा। अब हम बीम की बात कर लेते हैं, जिसको आप पुलअप कहते हो। यदि आप 10 मारते हो तो आपको 40 मार्क्स दिए जाएंगे। यदि 9 बीम मारते हो तो आपको 33 मार्क्स दिए जाएंगे। 8 बीम मारोगे तो आप 27 मार्क्स दिए जाएंगे। हर हर बीम में आपको अलग अलग मार्क्स दिए गए हैं। अब लॉन्ग जंप की बात करें तो आपको नौ फीट नौ फीट डिच आपको एक ये ऐसा आपको नौ फीट गड्ढा आपको जंप करना होगा, तो वो आपको जंप करना है। जिग जैग होगा आपका। और मेडिकल टेस्ट, आपका मेडिकल टेस्ट होगा। मेडिकल टेस्ट के बाद आपका रिटर्न होगा। रिटर्न के बाद आपके डॉक्यूमेंट चेक होंगे और उसके बाद आपका इम्पोर्टेंट्स आपको उस पर फिर बुलाया जाएगा। तो ये रही दोस्तों आपको पूरी जानकारी मैंने आपको दे दिया हूँ असम रेजिमेंट में जो Relationship भर्तियाँ निकली हुई हैं। तो दोस्तों आपको यदि मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ यार दोस्तों मेरे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और बेल आइकन दबाना ना भूलना, ताकि ऐसी वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। तो दोस्तों मैं जल्दी आपके लिए पेपर भी लेके आने वाला हूँ अपने चैनल पर, तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना यार, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना ताकि सभी को पता चले और तैयारियां करते रहिए। 2021 में आपको बहुत सी भर्तियां देखने को मिल सकती है, टीए भी और रेगुलर जो भर्ती रहती है आपके ज़िले वाइज वो भी, और Relationship भर्तियां भी देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों यदि आपको यदि नेक्स्ट वीडियो और चाहिए कि कब भर्ती है कैसी आना है करके, तो मैं वीडियो आपको देता रहूँगा कि भाई आपकी भर्ती और कब आना है करके। आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई हो तो मेरी चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर देना यार, SUBSCRIBE कर लेना भूलना मत, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और बेल आइकन दबाना ही नहीं भूलना, ताकि नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे।